दोस्तों, बात करें तो अभी नए iPhone को लॉन्च होने में तकरीबन पाँच छह महीने का समय बचा है, लेकिन नए iPhone जो कि iPhone अपकमिंग 13 हो सकता है, उससे रिलेटेड कुछ और इन्फॉर्मेशन और तो और उसके जो फर्स्ट रेंडर्स होते हैं वो हमारे सामने आ गए और पता लग गया है कि आखिर जो iPhone 13 होता है वो कैसा लगने वाला है। वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाला अगर वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले बात करते हैं iPhone 13 के डिजाइन के मामले में। डिजाइन देखा तो काफी हद तक जो पिछले साल का iPhone 12 था ना वैसा ही होगा, शायद इसका नाम 12s हो सकता है क्योंकि डिजाइन में मेजर चेंज नहीं होने वाला। लेकिन दो जगह मेजर चेंज देखने को मिल रहा है। पहला है पीछे का कैमरा डिजाइन। कुछ लीक रेंडर्स हमें देखने को मिले तो और इनसे पता चलता है कि इस बार जो कैमरा है ना iPhone 12 के जैसा ही होगा, लेकिन इस बार iPhone 13 के अंदर डायगोनली प्लेस हो जाएगा, यानी कि उस कोने में इस कोने में। क्योंकि ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इस बार जो iPhone 13 के जो बेस वर्जन होंगे ना वहां पे आपको लाइडर सेंसर का इंप्लीमेंटेशन देखने को मिलेगा। ये काफी नई चीज है और इसलिए कैमरा सेटअप पीछे से हल्का सा चेंज होने वाला है, यानी कि पीछे आपको एक सिंगल लाइन देखने को मिलती थी ना, अब इस बार थोड़ा सा डायगोनल आपको देखने को मिलेगा। और कैमरा हम होता है ना ये आपको उतना ही देखने को मिलेगा जितना आपको पिछली बार के iPhone में देखने को मिला है। लेकिन इसके साथ सबसे बड़ी बात जो है वो है यहाँ पे नॉच के साइज को लेके। काफी सारे लीक रिपोर्ट सामने आई है, काफी सारे लीक्ड इमेजेस, फ्रंट पैनल भी लीक हुआ, उसे देख के लग रहा है कि इस बार फाइनली आगे का जो नॉच है ना उसके अंदर चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं, यानी कि इंफ्रारेड सेंसर, आपको नॉच और फेस आईडी के सेंसर सारी चीजें देखने को मिलेंगी। और इस बार कोई एडिशनल कैमरा या कोई सेंसर वाली चीज भी देखने को मिल सकती है। और इस बार नॉच के अंदर भी जो साइज है ना वो आपको थोड़ा सा छोटा देखने को मिलने वाला है। तो अभी ये बात होती है iPhone 13 की, लेकिन इसके साथ तो प्रो, pro max के बारे में एक और बात पता चली है, वो ये है कि इस बार आपको जो बड़े iPhone होंगे ना वहां पे आपको 12 मेगापिक्सल का एक नया इमेज सेंसर जहां पे इंडिविजुअल साइज शायद से 2 माइक्रोन का हो सकता है। जी हाँ, ये पता चली इन्फॉर्मेशन। और ये भी पता चला है कि प्रो, pro max के अंदर आपको LTPO display भी देखने को मिलेगा और डेफिनेटली इस बार 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करेंगे, जिसे लोग प्रो मोड डिस्प्ले या फिर प्रो डिस्प्ले ऐसा कुछ कहना की कोशिश करेंगे, देखते क्या रहता है। लेकिन हाँ, ये कहानी होती है। और सबसे बड़ी बात यह कि अगले साल के iPhone 14 को लेके भी काफी सारे leaks आए। सबसे बड़ा लीक तो ये पता चल रहा है कि अपकमिंग जो iPhone 14 आएगा जो कि 2022 में रिलीज होगा, वहां पे कोई भी मिनी मॉडल नहीं होगा। मतलब कि अभी आपको iPhone 12 mini देखने को मिलता है, उसकी जो सेल्स थी Apple को लगा था काफी अच्छी होंगी, लेकिन मार्केट में अभी तक वो अच्छे तरीके से काम कर नहीं पाया। अब देख के लग रहा है कि iPhone 13 mini के ऊपर वो पहले से काम कर रहे थे तो iPhone 13 mini आएगा, लेकिन अब क्या होगा आने वाले समय में iPhone 14 mini सारे फोन्स कैंसिल कर दिए और 6.1 इंच स्क्रीन के दो iPhone निकलने वाले। बिल्कुल आपने सही सुना, एक 6.1 इंच की स्क्रीन के दो iPhone रहेंगे, फिर प्रो रहेगा, फिर एक pro max रहेगा। देखते हैं चीज किस तरीके से रहती है, क्या डिफरेंशिएटिंग फैक्टर होता है। लेकिन हाँ, अभी के समय में हमें ये एक इंफॉर्मेशन पता चली है। और इसके साथ एक और इंफॉर्मेशन पता चली है, अभी तक हमने Apple में ये देखा है कि Apple कभी ज्यादा मेगापिक्सल वाले काउंट पे फोकस नहीं कर रही।
जहाँ आज के समय में Android में हर दूसरी कंपनी मतलब हर ही कंपनी ले लो 48 64 तो लगा ही रही है और 108 भी धीरे धीरे पॉपुलर हो रहा है। लेकिन अब क्या हो गई कहानी? यहाँ पे अब आपको देखने को मिलेगा 48 मेगापिक्सल का इमेज सेंसर सीधे iPhone के अंदर। लेकिन हाँ ये कोई ऐसा वैसा सोनी का I M X five eighty six five ninety eight कोई ऐसा इमेज सेंसर नहीं होने वाला। यहाँ पे जो कस्टम इमेज सेंसर है वो Apple डेवलप कर रही है। और उसकी खास बात यह है कि वहाँ पे पिक्सल बिनिंग भी हो गई और वहाँ पे इंडिविजुअल पिक्सल का साइज़ बिनिंग होने के बाद 2.4 माइक्रोन का हो जाएगा, जिससे लो लाइट के अंदर जो इमेजेस होती है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से ग्रैब कर सकता है और इमेज सेंसर बड़ा करने से ज़्यादा लाइट ग्रैब होगी तो ऑब्वियसली इमेज की क्वालिटी इनहेंस होगी। लेकिन पीछे का जो मेन मकसद है बड़े इमेज सेंसर या फिर कोई ज़्यादा मेगा पिक्सल को इंप्लीमेंट करने का, वो ये है कि यहाँ पे हमने एट के वीडियो रिकॉर्डिंग को इंप्लीमेंट करना है। अभी iPhone के अंदर 12 मेगापिक्सल कैमरा और उसके साथ लिमिटेशन अभी पता क्या है कि उससे आप मैक्सिमम 4K 60 FPS में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो और कुछ केसेस में अगर प्रोसेसिंग अगर अच्छी होगी तो 4K 120 FPS में भी की जा सकती है। 8K के लिए आपको मिनिमम 33 मेगापिक्सल की ज़रूरत पड़ती है और 8K वीडियो रिकॉर्डिंग अभी के समय में Samsung जैसे फोन्स के अंदर आ रहा है तो हो सकता है Apple जो वो 8K वीडियो रिकॉर्डिंग को पुश करना चाहती है और इसलिए 48 मेगापिक्सल के ऊपर फोकस कर रही है। देखते चीज़ किस तरीके से वर्कआउट करती है, लेकिन हाँ अपकमिंग iPhone 14 के हिसाब से काफ़ी बड़ा लीक आपको देखने को मिल रहा है। काफ़ी कमाल की चीज़ है कि अपकमिंग iPhone 14 तक के हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो आ चुकी है। लेकिन वापस घूम फिर के अगर हम iPhone 13 पे तो 13 के अंदर हमें इतना पता चल चुका था कि एक वर्जन होगा जिसके अंदर आपको पोर्टलेस देखने को मिलेगा। लेकिन जो मिंग ची को है काफ़ी पॉपुलर Apple एनालिस्ट, उनकी तरफ़ से एक रिपोर्ट आई है। उन्होंने बोला है कि इस साल जो मैग सेफ है और जो वायरलेस चार्जिंग सॉल्यूशन अभी इतना मेच्योर नहीं हुआ कि Apple एक कदम एक्स्ट्रा ले और अभी जहाँ पहले चार्जर हटाया था ना, वैसे ही लाइटनिंग पोर्ट, चार्जिंग पोर्ट सारी चीज़ें हटा दे। Apple क्या अभी ऐसा प्लान कर रही है और ये चीज़ तभी पॉसिबल हो सकती है जब वायरलेस चार्जिंग का जो मैकेनिज्म बनाना वो पूरी तरीके से परफेक्ट हो जाए। इसे आप कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं, जैसे कि जब iPhone 7 से उन्होंने हेडफोन जैक हटाया था तो उनके एयरपॉड्स आए थे और एयरपॉड्स एक परफेक्ट सॉल्यूशन था जिसे आप जेब में रख के कैरी कर सकते थे और उसके अंदर आपको सारी फंक्शनलिटी वगैरह देखने को मिलती थी। ठीक इसी तरीके से जो मैग सेफ है वो अच्छे तरीके से मैच्योर हो जाए, उसकी जो फंक्शनलिटी वो थोड़ी इंप्रूव हो जाए। जैसे कि हम बात कर रहे थे Apple के एयर पावर की जो पहले कैंसिल हो चुका है, अगर एयर पावर की एंट्री अगर दोबारा से होती है, दोबारा अच्छे तरीके से Apple उस एयर पावर को दोबारा से बना लेती है, तो हो सकता है इस बार iPhone के अंदर आपको जो हो सकता है ना पोर्ट वो कंप्लीटली रिमूव हो जाए। लेकिन ये चीज़ डिपेंड करती है कि वायरलेस चार्जिंग का जो सॉल्यूशन है ना वो Apple कितने अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट कर रही है। अगर उसने अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट किया, इस साल हटते हुए देखने को मिल सकता है। लेकिन इवेंचुअली चार्जिंग पोर्ट है वो iPhone से गायब होने वाला है। चार्जर हटा कर उन्होंने हिंट दे दिया है, लाइटनिंग पोर्ट हटाकर भी वो करने वाले हैं। मतलब डेफिनेटली बात कीजिए, ये ऐसी चीज़ें होने वाली आने वाले समय के अंदर। देखते हैं आने वाले iPhone 14 के अंदर और क्या क्या कहानी देखने को मिलती है और iPhone 13 की भी कहानी क्या रहती है। और एक और खास बात यहाँ पे iPhone 13 से रिलेटेड इनिशियल ये पता चली है, Apple क्या कर रही थी, ए फिफ्टीन चिप्स को बना रही है आज के समय में, सबको मालूम है ये बात, फाइव एन एम के हो सकते, लेकिन एक रिपोर्ट से पता चलता है कि ये फोर एन एम के भी हो सकते हैं और लग रहा है कि फोर एन एम के चिप्स अगर ये लोग बना रहे हैं तो हो सकता है कि इन्हें चिप शॉर्टेज का कहीं ना कहीं सामना करना पड़े। और लग रहा है इस साल जहां हम सितंबर में iPhone का एक्सपेक्ट कर रहे हैं, शायद वो खिसक के अक्टूबर के अंदर पहुंच जाए।
कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन हाँ ये टाइप की चीजें हो सकती है। इसके साथ दो काफी अच्छी न्यूज में यहाँ पे मुझे पता चली थी, वो ये थी कि जो प्रोडक्ट रेड iPhone होता है वो भी वापस आने वाला, जिसे हम iPhone 13 की सीरीज के अंदर देख सकते हैं। ये भी काफी सही बात लगी। और यहाँ तक कि जो जॉन प्रोसर है उनकी तरफ से एक इन्फॉर्मेशन आई थी, उससे पता चलता है कि वन टीबी का iPhone इस साल हमें फाइनली देखने को मिल सकता है कि वन टीबी स्टोरेज एक iPhone के अंदर है ना, काफी कमाल की बात ये भी। और लास्ट में मैं यहाँ पे सिर्फ एक और पॉइंट के बारे में कवर करना चाहूंगा, वो होगा यहाँ पे टेलीफोटो जूम लेंस का। अभी telephoto zoom lens pro pro max में है, आने वाले समय लगता है प्रो pro max में ही रहेगा, लेकिन यहाँ पे बात की जा रही है टेलीफोटो जूम लेंस के अंदर पेरिस्कोप टेक्नोलॉजी को इंक्लूड करने की, यानी कि टेन एक्स का ऑप्टिकल जूम। अभी maximum three x, three point five x तक आपको देखने को मिलता है आपको pro max के अंदर, लेकिन अगर टेलीफोटो जूम के अंदर अगर पेरिस्कोप टेक्नोलॉजी को इंप्लीमेंट करते हैं तो आपको टेन एक्स का ऑप्टिकल जूम देखने को मिल सकता है। अब देखते हैं कि टेक्नोलॉजी कब आती है। इस साल तो आने नहीं वाली, मिनिमम बोला गया iPhone 14 तक वेट करना पड़ेगा, लेकिन हाँ लग रहा है कि इस साल के iPhone में कुछ माइनर चेंजेस होंगे, लेकिन अगले साल लग रहा है कि कैमरा रिलेटेड काफी बड़े चेंजेस होने वाले, एट की वीडियो रिकॉर्डिंग, 48 मेगापिक्सल कैमरा या फिर टेलीफोटो जूम लेंस, काफी कमाल की चीजें होने वाली आने वाले समय में। और अभी तो हमें फोल्डेबल iPhone के बारे में बात नहीं कर रहे जो हमें 2023 या 2024 में देखने को मिलेगा। यानी कहने की बात है कि Apple के iPhone के अंदर आने वाले समय काफी ज्यादा इनोवेशन होने वाला है और काफी ज्यादा नई नई टेक्नोलॉजीज आने वाली है। बस देखते हैं और क्या क्या इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है। फिलहाल के समय ये सारी लेटेस्ट लीक्स रिपोर्ट्स हमें ये देखने को मिली iPhone 13 से रिलेटेड। वैसे आप लोग को iPhone 13 कैसा लगा और किस कीमत पे आ सकते हैं, बात मुझे नीचे कमेंट बताना। हाँ बोलो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है तो प्लीज लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलना नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.